हेलो फ्रेंड्स, मुझे पता है कि आज दोनों के दोनों ट्रेड्स जो बढ़िया निकले थे निफ्टी और बैंक निफ्टी में, आपको बहुत पसंद आए रहेंगे, क्योंकि आज का दिन ही ऐसा था। अगर आप देखोगे तो मार्केट के हर एक मूव, यानी कि बैंक निफ्टी में 240 पॉइंट्स, और मैं ये मजाक नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारे लोगों ने ये एनालिसिस देखा है, खास करके स्टूडेंट्स ग्रुप में। एंड निफ्टी में अगर आप देखोगे तो टोटल 166 पॉइंट्स, एक भी स्टॉप लॉस हिट नहीं, ये आप सभी ने देखा रहेगा। तो मुझे बताना कि आपको ये इंट्राडे का एनालिसिस कैसे लगा। जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल बटन को हिट करना, और अगर ऐसे ही एनालिसिस आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सएप कम्युनिटी की लिंक है उसे क्लिक करके आप हमारे फैमिली का हिस्सा बन सकते हो। अब आज मैं क्या करने वाला हूं, तो आज बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि निफ्टी के कुछ कंसेप्ट्स है। निफ्टी में रैली कब आती है, रैली रिवर्स कब होती है, कैसे होती है, क्यों होती है, तो ये पूरा का पूरा जो एक रैली, रैली रिलेटेड पूरा का पूरा आज चैप्टर है, हम ये पूरे के पूरे यहाँ पे मैं आपको वन बाय वन अच्छे तरीके से समझाऊंगा कि क्या होता है, क्यों होता है, कैसे मार्केट मूव करता है। सबसे बढ़िया पार्ट रहेगा अब तक एनालिसिस का, तो ये पूरा एंड तक देखना। अब अपार्ट फ्रॉम दैट निफ्टी का वैसे ही हम बैंक निफ्टी में भी सेम कंसेप्ट सीखेंगे। And at the same time आप देखोगे तो आज क्या करने वाले हैं, आज हम चार स्टॉक सलसार, आरआरके, टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट और बजाज ऑटो, ये चार स्टॉक्स हम एनालिसिस करने वाले हैं एंड में। पहले निफ्टी, उसके बाद में बैंक निफ्टी, उसके बाद में चार स्टॉक्स एनालिसिस करने वाले हैं। अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं, आपके पास कोई स्टॉक्स है, आपको नहीं समझ में आ रहा है कि क्या करना है, आप भी यहाँ पे पूछ के, मीन्स नीचे डिस्क्रिप्ट, अ, जो कमेंट सेक्शन है वहां पे पूछ के मुझे स्टॉक का नाम बता सकते हैं और मैं स्टडी पर्पस के लिए यहाँ पे आपको एनालिसिस करके दिखाऊंगा। Apart from that, top news of the day, Airtel prepays 8325 crore to clear deferred liabilities. तो एक अच्छी बात है कि कर्जा गवर्नमेंट को रीपे कर रहा है Airtel. Amber Group signs pact with Korean Circuit to boost PCB portfolio, बहुत अच्छा है। एम्बर ग्रुप पे ध्यान रखना क्योंकि पीसीबीज की बहुत डिमांड है, सेमीकंडक्टर्स, पीसीबीज की। और cement industry to add 150 to 160 million tons capacity by FY twenty eight. ये मतलब क्या है इसका कि ओवरऑल सीमेंट के जो डिमांड है वो आने वाले दिनों में खास करके एफ वाई ट्वेंटी एट तक बढ़िया से बढ़ती रहेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ते रहेगा और ये जो सब कंपनीज है वो अपनी कैपेसिटीज बढ़ के बढ़ाते बढ़ाते प्रॉफिट भी बढ़ने के और चांसेस है। अब स्टोरी पे आ जाते हैं कि क्या हो रहा है निफ्टी में। अब सबसे पहले निफ्टी में एक रैली जो है, हम कहते हैं निफ्टी में रैली आई, रैली आई, ये कैसे बनती है, थोड़ा सा हम इस पे ध्यान देंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको लग रहा है तो आप प्लीज अपना बुक लेके बैठना, क्योंकि कंसेप्ट जितने पावरफुल रहेंगे उतना आपको समझ में आएगा कि मार्केट में क्या चल रहा है। अब ये जो रैली है ये नीचे की है, थोड़ा सा मैं पहले क्या करूंगा, रफ इस पे दिखाऊंगा और फिर मैं आपको चार्ट्स पे दिखाऊंगा। तो पहले मैं आपको बेसिक कंसेप्ट सिखाऊंगा यहाँ पे, और उसके बाद हम देखेंगे कि जो मैंने कंसेप्ट सिखाया है उसी तरीके से मार्केट चल रहा है या मैं कुछ अपने हिसाब से बता रहा हूँ। अब एक तो चीज हमें मालूम है कि डाउन ट्रेंड जो है वो सिंपल ऐसे नहीं रहता है। फंटास्टिक, ये हमें पता चला, कुछ ऐसे स्ट्रेट अवे मार्केट नहीं गिरता है। तो मार्केट कैसे गिरता है या मार्केट ऊपर कैसे चढ़ता है, तो वेव फॉर्म में चढ़ता है। इसका मतलब क्या है, तो मार्केट नीचे जाता है, कुछ समय बाद वापस ऊपर आता है, वापस नीचे जाता है, कुछ समय बाद वापस ऊपर आता है, वापस नीचे जाता है। अब ये वेव्स जो है ना, ये हर एक टाइम फ्रेम में होते हैं। यानी कि अगर आप एक घंटे का चार्ट देख रहे हो आपको वेव फॉर्म दिखेंगे। अगर आप एक दिन का चार्ट देख रहे हो, daily chart, same wave form, but अलग-अलग, अ, थोड़ा सा कैंडल्स अलग रहेंगे। अगर आप एक मिनट में भी देखोगे ना तो भी ये वेव फॉर्म रहेंगे। इसके लिए, अ, आप बोलते हो ना, जब साला मैं ट्रेड लेता हूं तब भी ही मार्केट क्यों उल्टे डायरेक्शन में जाता है। नहीं, आप जब ट्रेड लेते हो तब मार्केट उल्टे डायरेक्शन में नहीं जाता है। हर आदमी का मार्केट यही तर, इसी तरीके से बैंड बजाता है, हर ट्रेडर का इसी तरीके से मार्केट बैंड बजाता है, क्योंकि मार्केट का जो बेसिक स्वभाव है वही उछल कूद करना है। हर एक टाइम फ्रेम पे उछल कूद करना है, फिर वो 15 मिनट्स होने दो, 1 आवर होने दो, 1 मिनट होने दो। तो आपको ये उछल कूद करने के सही आदत होनी चाहिए। आपको रोलर कोस्टर राइड में बैठ के पैसा कैसे निकालना है उसकी आदत होनी चाहिए। ये पहली चीज है। अब थोड़ा सा यही चीज को आगे स्टडी करेंगे। अब मैं बता रहा हूं, राइट, और बाद में कंपैरिजन मार्केट से करेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब यहां पे आप देखोगे ना, ये जो पार्ट रहेगा जिस डायरेक्शन में मार्केट जा रहा है, ये डाउन ट्रेंड है तो ये बड़ी वाली वेव है जिसको हम प्राइमरी वेव कहते हैं, और ये छोटी वाली वेव है जिसको हम सेकेंडरी पुल बैक रिट्रेसमेंट ऐसा कहते हैं। और रेशियो ये जो वेव का है आप कैसे दिन ढूंढ सकते हो, ये कहाँ तक जाएगा, तो इसके लिए फिब रिट्रेसमेंट काम आती है। ओके, यानी कि 0.382 है तो बहुत पावरफुल है, बहुत फास्ट नीचे जाएगा। अगर 0.5 है ठीक है, नीचे ही जाने वाला है। 0.6182 है तो ये बेस्ट ये है, नॉर्मली उधर से ही नीचे आती है। उसके बाद में अगर ऊपर जा रहा है तो बहुत चांसेस है कि ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये भी चीज़ बहुत अच्छे तरीके से समझ में आई रहेगी कि ये पुल बैक्स है, ये अलग-अलग हो सकते हैं, यहाँ से भी हो सकता है, यहाँ से भी हो सकता है, यहाँ से भी हो सकता है। इसके रेशियोज हमें फिब से मिलते हैं और पुल बैक कहाँ से आ रहा है उस हिसाब से हमें पता चलता है ये पुल बैक कितना पावरफुल रहने वाला है। जितना कम लेवल पे जाके पुल बैक उतना ज़्यादा पावरफुल, जितना ऊपर जाके पुल बैक उतना कम पावरफुल, और एक लेवल के बाद मार्केट घूमने के चांसेस है। तो ये भी आपको समझ में आया रहेगा, फैंटास्टिक। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको और लॉजिक सीखना है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, थोड़ा सा अच्छी तरीके से ड्रॉ करके बताता हूं। अब यहां पे आप देखोगे ना, हो क्या रहा है कि यहां पे आप अगर ठीक तरीके से देखोगे, हो क्या रहा है कि मार्केट पहला ऊपर जाता है और उसके बाद जब मार्केट गिरता है तो मार्केट नॉन स्टॉप, नॉन स्टॉप नीचे गिरता है। और कितना नीचे गिरता है, जितना ये वेव है ना उससे लगभग सेम या और 1.6182 या 1.32 उस हिसाब से गिरता है। तो बेसिकली आइदर इतना या फिर इससे भी ज्यादा, इससे भी ज्यादा मार्केट नेक्स्ट टाइम गिरता है। कब? पुल बैक होने के बाद। अब अगर ऐसा सिचुएशन है तो कैसे हमें पता चलेगा कि नहीं मार्केट अब किधर तो भी थम गया है या मार्केट में वीकनेस है, ये पता कैसे चलेगा मार्केट पूरी तरीके से नीचे नहीं जा रहा है? तो इसका भी ढूंढने का तरीका है, अगर ये मार्केट की रैली बीच में ही जाके ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है, अगर बीच में से ही ये पॉइंट के ऊपर चली जाए ना, तो these are the first sign कि डाउन साइड पे वीकनेस है, यानी कि डाउन साइड पे ज्यादा जाने के चांसेस नहीं है। क्यों? क्योंकि वहां पे कुछ बायर्स है जो ये रैली को, जो कि बहुत सुपर रैली नीचे तक आनी चाहिए, यहीं पे फुल स्टॉप लगा के इसको वापस घुमा रहे हैं। फिर क्या होगा, ये जो पॉइंट है ना जहां से रैली घूम गई है, अब मार्केट कभी भी ये पॉइंट के नीचे नहीं जाएगा। मार्केट क्या करेगा, लोस तो करेगा बट हमेशा हायर लोस करेगा, यानी कि ये पॉइंट से हमेशा ऊपर ऊपर, और एक टाइम ऐसा आएगा कि ये जो पिछला हाई था इसको तोड़ के ऊपर चला जाएगा। तो ये सिचुएशन आपको समझ में आ रहा है कि कैसे होता है जब डाउन ट्रेंड रुकने वाला है, ये हमें एडवांस में ही कैसे पता चलता है जब मार्केट ये वाले पॉइंट के। और जब एक चीज और इसमें ध्यान देने जैसी है, ये, ये जो जोन है ना, ये बहुत बहुत क्रिटिकल जोन है, क्योंकि यहाँ पे ही अभी तक बायर्स रुके हैं। मोस्टली अगर आप देखोगे ना, यहाँ से मार्केट नीचे नहीं घूमेगा, वापस नहीं घूमेगा, मोस्टली नीचे ही जाएगा। और हम क्या करते हैं, गलत जगह पे प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, क्योंकि ये एक बार अगर मार्केट ये जोन से निकल गया ना तो एक अच्छा खासा मुंह आता है। और हमेशा देखो एक होता है कि यार मैंने प्रॉफिट बुकिंग बीच में से ही कर लिया, उसके बाद में बहुत नीचे गिर गया, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम चांसेस है मार्केट के रिवर्स होने के नियर द सपोर्ट, क्योंकि जो ये सपोर्ट तोड़ने के लिए सेलर्स ने पूरा जोर लगाया और ये टूट भी गया, और सेलर्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अब कोई बायर्स नहीं रहेगा, मैं अच्छे तरीके से नीचे जाऊंगा, बट बीच में से ही, बीच में से ही कुछ छुपे हुए बायर्स आ गए, बीच में से ही कुछ छुपे हुए बायर्स आ गए और इन्होंने वापस जो आड़ी चोटे का जोर लगाया था वहां से रिवर्स कर लिया। तो होप आपको ये कंसेप्ट धीरे-धीरे समझ में आ रहा है। सबसे ज्यादा ट्रेंड रिवर्सल के पॉइंट्स कहाँ पे है, यहाँ पे है। थोड़ा ये तोड़ के नीचे जाएगा और अगर रिवर्स होना है तो वहीं से ऊपर होगा। एक बार ये जोन के नीचे चला गया तो अच्छा खासा मार्केट नीचे जाता है। तो यहाँ तक मैं समझ गया। अब थोड़ा सा ये सब एग्जाम्पल्स फॉर्म में दिख-, देखते हैं कि निफ्टी में क्या ऐसे ही हो रहा है कि नहीं हो रहा। ओके, हम चाहिए तो थोड़ा सा थोड़ा सा हम क्या करेंगे कि, अ, रिसेंट एग्जाम्पल नहीं, पहले मैं पास्ट एग्जाम्पल दिखाता हूँ और उसके बाद में रिसेंट का ये देखते हैं, क्योंकि आप सभी को लगेगा अरे अभी का मार्केट देख के आप ये सब कर रहे हो, तो ये नहीं है। पिछला जो भी मार्केट में फॉल रहेगा वो थोड़ा सा हम देख के उसको स्टडी करेंगे। और ये 15 मिनट्स में है तो आपको पूरा आइडिया आ जाएगा। अब यहाँ पे देखना, मार्केट नीचे गिरा, फैंटास्टिक। मार्केट ने पुल बैक दिया, फैंटास्टिक। अब ये वाला जो पॉइंट था ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। अब आप देखोगे ये वाले पॉइंट के बाद मार्केट ने एक बार ये पॉइंट के नीचे चला गया, तो वापस घूम के कभी मार्केट ये पॉइंट के ऊपर नहीं आया। जो भी है ये पॉइंट के ऊपर के लेवल पे टच करके गया, वापस गया, वापस गया, बट एक बार ये पॉइंट के नीचे आ गया, मार्केट कभी भी वापस ऊपर नहीं गया। क्योंकि कंसेप्ट यही है कि सेलर्स इतने पावरफुल है कि इन्होंने ढकेल दिया, ढकेल दिया, ढकेल दिया और नीचे लेके आए। समझ में आया? फैंटास्टिक। तो ये एग्जाम्पल आपको पता चला रहेगा कि रैली किस तरीके से नीचे के डायरेक्शन में टूटती है। अब थोड़ा सा हम ये भी देखेंगे कि कौन सी ऐसी सिचुएशन है जहां पे मार्केट रैली को नीचे के तरफ नहीं लेके गया। ओके, ये भी एक अच्छा खासा स्टडी एग्जाम्पल है, यहां पे देख लो। अब यहां पे देखना, नीचे गिरा, ऊपर आया, नीचे गिरा, ऊपर आया, नीचे गिरा। अब ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट, इसके ऊपर मार्केट कभी आना ही नहीं चाहिए, राइट? जैसे यहां पे हुआ था, यहां पे हुआ था, आप देखोगे, और ये हर एक टाइम फ्रेम पे होता है, तो मैं ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करूंगा। 15 मिनट्स में थोड़ा सा वीक रहेगा, मे बी यहां से जाके नीचे आ सकता है, 1 आवर का और पावरफुल रिवर्सल रहेगा। ओके, अब आप देखोगे ये पॉइंट से मार्केट ये पॉइंट से इसके ऊपर चला गया और उसके बाद क्या हो गया, मार्केट ने हमेशा नया high, higher lows, higher lows बनाते चला गया और यहां पे जब लो तोड़ा तब मार्केट वापस नीचे आया, तो मार्केट ने पूरा का पूरा एक ये कर दिया। तो और हमें कैसे पता चला, हमें यहां से पता चला। तो होप जो भी कंसेप्ट्स है अगर आपको समझ में आया रहेगा तो थोड़ा सा येस करके बोलना। और एग्रीड आज थोड़ा सा मैं टॉपिक को एक्सप्लेन डिटेल में कर रहा हूं क्योंकि ये करना उतना ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी-कभी मैं नहीं इंट्राडे में आपके साथ रहता हूं, तो कैसे आप समझ पाओगे कि मार्केट का डायरेक्शन क्या है। अब आइए देखते हैं प्रेजेंट सिचुएशन।
प्रेजेंट सिचुएशन में क्या हो रहा है, ये एक पॉइंट है, ओके, यहां से ऊपर नीचे। अब ये एक पॉइंट है, ये पॉइंट के ऊपर जितने भी पुल बैक्स आने हैं हमें कुछ टेंशन नहीं है, जाने दो जितना ऊपर जाना है। देखो यहाँ पे इसके नीचे नहीं गया, राइट, ये पुल बैक्स है, ये ऊपर के है, बट एक बार इसके नीचे चला गया फिर वापस ये जोन में नहीं आना चाहिए, क्योंकि सेलर्स ने तो आड़ी चोटी का दम लगा के नीचे ढकेल दिया था ना, तो ये कौन से छुपे हुए बायर्स है जो वापस लेके आ रहे हैं। तो अब अगर आप देखोगे यहां से जितना बढ़िया गिरा था मार्केट, तो होना क्या चाहिए था, जितना इतना गिरा है एटलीस्ट एटलीस्ट मार्केट उतना नीचे गिरना चाहिए था, फटाफट गिरना चाहिए था, कल के कंटिन्यूएशन में ही गिरना चाहिए था। बट आप हैरान हो जाओगे कि यहां पे देखोगे ये पॉइंट के वापस मार्केट आप देखोगे तो ऊपर चला गया। तो this is the main part कि किधर तो भी लग रहा है कि मार्केट में नीचे के डायरेक्शन में वीकनेस है। अब आपको पूरा का पूरा लॉजिक समझा रहेगा, ये डबल बॉटम जैसा भी कुछ आपको लग रहा है क्योंकि स्पाइक मार के लेके आया है। अब होगा क्या, आगे क्या होगा? अब आप पूछोगे ठीक है समझ में आया कि मार्केट में नीचे के डायरेक्शन में वीकनेस है, ऊपर के डायरेक्शन में स्ट्रेंथ है, आगे क्या, आप आगे का बोलो। ओके चलो, अब आइदर ऐसे घूम के वापस टाइम लगाएगा और कभी भी मार्केट ये पॉइंट के ऊपर नहीं जाएगा। तो हम क्या करेंगे, सेफ साइड के लिए 21,850 पकड़ेंगे। ये पॉइंट है एक्चुअली, इसके ऊपर जब तक मार्केट नहीं जाता हम टोटल यानी कि कोई भी एनालिस्ट कंफर्मेशन के साथ अगर कह रहा है कि मार्केट अब रिवर्स हो गया है, ऊपर जाने वाला है, गलत है, क्योंकि ये पॉइंट है सेल ऑफ का। इससे जब तक मार्केट नीचे है आपको थोड़ा सा जो भी एनालिसिस कर रहे हैं एक प्रोबेबिलिटी पकड़ के चलना पड़ेगा कि मार्केट कभी भी सेल ऑफ आके नीचे जा सकता है। तो ये पॉइंट के बाद अच्छा खासा बुलिश, अच्छा खासा वापस लाइफ टाइम हाई, ये सब सिलसिला ये जोन में चलेगा। फिलहाल के लिए क्या हो रहा है, तो आने वाले कुछ समय के लिए मार्केट ऊपर जाएगा। तो लेवल्स क्या रहेंगे ऊपर के, तो ऊपर के लेवल्स रहेंगे 21, अभी फिलहाल 21,460 चल रहा है, 21,500, 21,573 और जो एक्सट्रीम लेवल्स है वो 21,700। तो ये रहा T2, टारगेट 2, टारगेट 1 और ये टारगेट 0, यानी कि 21,500 मोस्टली आएगा ही आएगा। ओके, मार्केट पूरी तरीके से वीक है, अच्छा खासा नीचे गिरने वाला है, 21,000 तक एक शॉट में जाने वाला है। आपको कैसे समझेगा, बहुत सिंपल है, 21,200 के नीचे अब मार्केट नहीं आना चाहिए। अगर 21,200 के नीचे मार्केट आता है तो हमारा ये पूरी थ्योरी, थ्योरी जो मैंने कंसेप्ट सिखाया उसका सत्यानाश हो गया है। तो मार्केट को भी ये समझ चुका है कि हमारे कंसेप्ट का पूरा बोरा बिस्तरा ये हो गया, मेरे मीन्स मैं पूरा वीक हूँ। और मार्केट आप देखोगे आग बंद करके नीचे जाएगा और 21,000 आराम से टच करेगा। तो अब मार्केट में वापस कभी 21,200 के नीचे आना नहीं चाहिए। अगर आया आप भी खुश हो जाओगे कि पुट कहीं तो लेना है। और नीचे के लेवल्स क्या बनते हैं वो भी देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक स्पाइक है तो ये हमारा पहला लेवल रहेगा। पहला लेवल क्या रहेगा, 21,200 के नीचे आग बंद करके पहला लेवल 21,150 रहेगा और नेक्स्ट लेवल रहेगा 21,000। मोस्टली चांसेस कम है, बट ये मार्केट है, कुछ कह नहीं सकते हैं। 21,200 के बाद ही 150, 21,000 आने के ये बढ़िया टारगेट्स है। और 21,000 फिलहाल के लिए क्या है, मार्केट बुलिश है, तो 21,500 का पहला टारगेट, 2573 का सेकंड टारगेट, उसके बाद थोड़ा सा संभल के रहना, बट द फाइनल टारगेट जहां से पुल बैक आना ही आना है, नीचे मार्केट आना ही आना है, ये, ये पॉइंट है जो कि 21,700 के लगभग है। तो आपको होप निफ्टी के पूरे कल के लेवल्स मिल के मिल गए रहेंगे। कल एक्सपायरी है, संभल के रहना, ऊपर भी जाएगा तो बहुत बढ़िया जाएगा, नीचे भी आएगा तो बहुत तेजी से आएगा। तो कल जो आपको मोमेंटम चाहिए था, कल जो आपको फोर्स चाहिए था ट्रेड करने के लिए, आपको निफ्टी में दोनों डायरेक्शन पे आइदर ऊपर या नीचे मिल सकता है। तो कल ट्रेडिंग के लिए बहुत अलर्ट रहना, खास करके निफ्टी में। अब बैंक निफ्टी देखते हैं। बैंक निफ्टी का भी अगर आप देखोगे सेम कंसेप्ट है। बैंक निफ्टी में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एलिफेंट कैंडल फॉर्म हो गया है, बहुत पावरफुल कंसेप्ट है। आज डिटेल में नहीं डिस्कस करूंगा, किसी और दिन एलिफेंट कैंडल के बारे में बताऊंगा। But at the same time अब बैंक निफ्टी अगर 44,540 के नीचे चली गई तो सुपर बेरिशनेस आएगा, आपको आराम से हजार दो हजार पॉइंट्स का ये कर देंगे, क्योंकि ये एलिफेंट कैंडल तोड़ना बहुत मुश्किल है।
एलिफेंट कैंडल की खासियत ही यही रहती है, ये बनती ही इसके लिए है क्योंकि बहुत पावरफुल बायर्स उधर है। अगर ये बायर्स खत्म हो गए तो समझ लो हज़ार डेढ़ हज़ार पॉइंट आग बंद करके मिल जाएंगे। ऊपर के लेवल्स क्या है तो मोस्टली 45,484 ऊपर के लेवल्स है, और शॉर्ट कब सोचना है तो 45,540 के नीचे ही शॉर्ट सोचना है। यहां पे वापस एक बार क्लियर कर देता हूं, थोड़ा सा ठीक से ये करता हूं क्योंकि मुझे लगता है नंबर्स में थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई है। 44,930 के नीचे शॉर्ट जाना है, कहां तक जा सकते हो तो 44,540 तक शॉर्ट जा सकते हो, लगभग लगभग 400 पॉइंट्स। और किसके ऊपर आप ये करोगे, 45,200 के ऊपर आप बुलिश रहोगे। कहां तक रहोगे, 45,400 तक। तो ये हो गया आपके बैंक निफ्टी के लेवल्स। थोड़े से अब ब्रॉडर है बट ऑफकोर्स हम एनालिसिस भी करते हैं। और अब आपका फेवरेट देखेंगे हम, सालसार का एनालिसिस करेंगे। चलो सालसार का एनालिसिस, वेदर इसको ट्रेड करना है नहीं करना है। टोटली आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा ऑलरेडी ट्रेड हाथ से निकल चुका है एंड इनफैक्ट यहाँ से नीचे भी आ सकता है। तो अगर आपने होल्ड किया है तो आप क्या करोगे, आप 100 के नीचे प्रॉफिट बुकिंग करोगे। अगर जब तक 100 के नीचे आ, नहीं आता है आप होल्ड करते जाओ, बट ये ट्रेड पे आप नई एंट्री बिल्कुल भी नहीं लोगे क्योंकि जो मोमेंटम चाहिए था वो ऑलरेडी निकल गया है। अब इसमें एंट्री करके कुछ मतलब नहीं है। आर आर के बी एल ये देखते हैं। एक्चुअली अगर आप देखोगे 1500 के ऊपर एक बढ़िया सी एंट्री बन सकती है इसमें, 1500 के ऊपर, और 1400 का स्टॉप लॉस, 1600 का पहला टारगेट और 1700 का दूसरा टारगेट। तो ये ये जो आर आर केबल है इस पे ध्यान रखना। भले मुझे लगता है इतनी वेल रिनाउंड कंपनी नहीं है, बट स्टिल ट्रेडिंग के लिए सही आपको अपॉर्चुनिटी दे सकती है। बजाज ऑटो, यस बजाज ऑटो में भी आप देखोगे तो एंट्री बन सकती है। कौन से पॉइंट्स के ऊपर, सेवन टू थर्टी के ऊपर। स्टॉप लॉस क्या रहेगा, थोड़ा सा बड़ा रहेगा सेवन के का, और टारगेट क्या रहेगा तो टारगेट देख लेते हैं।
7600 तक का ये टारगेट आपको दे सकता है। तो but at the same time आप देखोगे ऑलरेडी अच्छी खासी रैली हो चुकी है, तो मुझे ऐसे पार्ट में नहीं अच्छा लगता है एंटर करना। मैं पसंद करता हूँ ये पॉइंट्स पे एंटर करना जहाँ पे जस्ट रैली चालू हुई है और अच्छा खासा पैसे बनने के चांसेस है, स्टॉप लॉस बहुत छोटा है, बट स्टिल एक छोटा सा अगर आप फॉलो करोगे तो छोटे से स्टॉप लॉस के साथ नई एंट्री कर सकते हो। टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट, यस, ये पहले भी एनालाइज किया था और अगर आप देखोगे इसका पूरा का पूरा वीडियो था और ये लेवल्स जो है ये अच्छे खासे जाने वाले हैं ये भी कहा था। बट आप देखोगे ऊपर के लेवल्स में एक अब रेजिस्टेंस दिख रहा है 68 में, तो मैं कहूँगा फिलहाल के लिए ऑलमोस्ट इसकी एक अच्छी खासी रैली हो चुकी है। अब ये जोन में घूमते रहेगा तो 60 पे आएगा, तो आप यहाँ पे अगर कुछ दिख रहा है तो बाइंग के बारे में सोच सकते हो, बट 68 के यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकते हो। बट नॉर्मली जो इसका जो मूव था वो अब चला गया है, तो अब धीरे-धीरे स्टॉक में वीकनेस दिखाई दे रहा है, तो I will normally stay out of such stock. अगर आपने होल्ड किया ही है तो आप क्या करोगे, लगभग लगभग 58 का स्टॉप लॉस रख के इसको आगे के लिए ट्रेड कर सकते हो, होल्ड कर सकते हो। तो होप आपको एनालिसिस पसंद आया रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को हिट करना मत भूलना। Thanks a lot. कल मिलेंगे, कल एक्सपायरी है, बहुत मजा आने वाला है।